हेलो बेटा, इस वीडियो में हम एमसीक्यूज़ करेंगे कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के। फर्स्ट क्वेश्चन है, name the functional group present in C H three C O C H three. C H three C O C H three में बच्चों देखो आर सी ओ आर, ठीक है, आर यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एल्काइल ग्रुप को, ठीक है। यहाँ पे आर डैश कर देते हैं तो ये भी किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एल्काइल ग्रुप को। जब भी आपको ऐसा अरेंजमेंट दिखता है, स्टार्टिंग में एल्काइल ग्रुप, लास्ट में एल्काइल ग्रुप और इन बिटवीन सी ओ, तो आपको याद रखना है कि ऐसे फंक्शनल ग्रुप को हम कीटोन, अ, फंक्शनल ग्रुप में क्लासीफाई करते हैं। तो C H three C O C H three में कौन सा फंक्शनल ग्रुप होगा, कीटोन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे बच्चों, that is which of the following will give a pleasant smell, बहुत अच्छा smell of ester when heated with ethanol and small quantities of sulphuric acid. That means इनमें से कौन से केमिकल के साथ अगर हम हीट करेंगे इथेनॉल को in the presence of small amount of sulphuric acid, तो हमें कैसी स्मेल आएगी, प्लीजेंट स्मेल ऑफ ईस्टर। तो प्लीजेंट स्मेल ऑफ ईस्टर आ-, आने के लिए अगर हमें ऐसी कुछ स्मेल चाहिए, एक अच्छी स्मेल ईस्टर की, that means Frooti smell चाहिए, तो याद रखना है कि इथेनॉल की रिएक्शन बच्चों हमें किसके साथ करवानी होती है, इथेनॉइक एसिड के साथ। और इथेनॉइक एसिड का फॉर्मूला आपको पता है, that is C H three C O O H. Next question की तरफ चलते हैं बच्चों, that is give the I U P A C name of C H three C O O C two H five, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी आपको ऐसा अरेंजमेंट दिखता है, सी एच थ्री के लिए हम क्या लिख देंगे, आर, सी ओ ओ को एज it is लिखेंगे और सी टू एच फाइव के लिए हम लिखेंगे बच्चों आर डैश। तो ऐसा कुछ आपको अगर अरेंजमेंट दिखता है तो आपको एक ही, अ, फंडा याद रखना है, that is जब आप नॉमनक्लेचर करेंगे तो आपको याद रखना है कि आप इस तरीके से करेंगे, एल्काइल एल्कानोएट, एल्काइल एल्कानोएट, ठीक है। तो एल्काइल के लिए हम आर ग्रुप देखेंगे, एल्काइल ग्रुप यहाँ पे कौन सा है, सी एच थ्री, और उसके बाद ये सी ओ ओ दिख रहा है आपको, तो that means दो कार्बन है, तो इसके लिए एल्काइल के लिए हम क्या टर्म यूज़ करेंगे, that is ethyl, ठीक है। तो इथाइल जिस जिस, म, ऑप्शन में है उन्हें हम अब कंसीडर करेंगे, that means butanoate तो कट ही जाएगा यहाँ से। अच्छा, तो इतना जो था C H three C O O that is ethyl हो गया, और लास्ट का जो है सी टू एच फाइव वो क्या हो जाएगा, इथेनोएट, क्योंकि एल्काइल एल्कानोएट मैंने बताया, तो एल्काइल के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, इथाइल, और ये आर डैश के लिए क्या हो जाएगा, इथेनोएट। तो ऐसा अरेंजमेंट जब भी होता है एल्काइल एल्कानोएट आपको याद रखना है। तो इसका जो I U P A C name होगा वो क्या होगा, इथाइल इथा इथेनोएट, इथाइल इथेनोएट, ठीक है। तो इसके हिसाब से कौन सा ऑप्शन आपका सही जाएगा, that is option C.
नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में, that is soap molecule has a. Soap molecule में क्या क्या प्रेजेंट होता है? सोप मॉलिक्यूल अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको बनाना सिखाया जाता है स्कूल में, ठीक है। और सिंपल अगर फॉर्मूला अगर देखें तो होगा C S three C O O N A. तो ये जो एन ए है वो क्या होता है आपका हाइड्रोफिलिक हेड होता है, और ये जो आगे का ये जो दिख रहा है आपको C S three C O O, ये है आपका hydrophobic tail. That means soap में दो पार्ट है बच्चों, एक तो हाइड्रोफिलिक हेड और दूसरा हाइड्रो हाइड्रोफोबिक टेल। तो उस हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए? Option D is correct, hydrophilic head and hydrophobic tail. Next question number five, solubility of alcohol in water is due to. Alcohol जो है पानी में घुल जाता है किस वजह से? तो ऑप्शन याद रखेंगे hydrogen bonding. That means hydrogen bonding होने के वजह से अल्कोहल जो है वो पानी में आराम से घुल जाता है। Question number six, drinking alcohol is very harmful. ठीक है, अल्कोहल ड्रिंक करना बहुत ज़्यादा हार्मफुल है हमारी हेल्थ के लिए। तो यहाँ पे जो अल्कोहल बोला गया है बच्चों, किस अल्कोहल के लिए बोला गया है? क्या वो मिथाइल अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल है, प्रोपाइल अल्कोहल है या आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है? तो correct option is ethyl alcohol, और इथाइल अल्कोहल को आप इथेनॉल भी बोल सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे ड्रिंकिंग अल्कोहल में अल्कोहल किसके लिए बोला गया है? इथाइल अल्कोहल के लिए। सेवेंथ में आएंगे बच्चों, the number of covalent bond in C four H ten. C four H ten क्या है बेटा? ब्यूटेन है, ठीक है। तो सी फोर एच टेन ज़रा हम बना लेते हैं और देखते हैं कि इसमें कितने कोवेलेंट बॉन्डिंग है, ठीक है। यहाँ पे हम देख लेते हैं कितनी कोवेलेंट बॉन्डिंग है। तो जितने भी यहाँ पे साइड चेन्स यहाँ पे जो हम बनाएंगे, यहाँ पे हम अटैच करेंगे किसे? हाइड्रोजन को हम यहाँ पे जोड़ देते हैं, ठीक है। सी फोर एच टेन है क्योंकि, तो यहाँ पे आप काउंट करेंगे कितने कोवेलेंट बॉन्डिंग है बच्चों, तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen. तो टोटल थर्टीन यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्डिंग है बच्चों। That's why C option is correct, that is thirteen covalent bonding is present in butane. Next question number eight में आते हैं, which amongst the following will conduct electricity. इनमें से कौन जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा बच्चों? C six H twelve O six बच्चों ग्लूकोज है, ये तो कोवेलेंट बॉन्डिंग फॉर्म करता है, तो डेफिनेटली ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा, बिल्कुल गलत है। के सी एल कर सकता है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखेंगे यहाँ पे S that mean solid, solid state में के सी एल इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकता है, भले ही ये सॉल्ट है, ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा। C two H five O H क्या अल्कोहल जो है दैट मीन्स इथेनॉल जो है क्या ये कंडक्ट करेगा? डेफिनेटली नॉट, ये भी नहीं इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता।
NaCl ये सॉल्ट है और कौन से स्टेट में है, एक्वस स्टेट में है, तो definitely it will conduct electricity, that's why correct option is D. अगर KCl के साथ भी ब्रैकेट में AQ that means aqueous होता तो उस टाइम में KCl भी कंडक्ट कर पाता बच्चों, क्योंकि यहाँ पे S था, that's why ये ऑप्शन गलत हो गया। तो our correct answer is NaCl in aqueous state. Ninth में आएंगे, the self linking property catenation is maximum in. बच्चों ये याद रखेंगे, जो कार्बन की ये जो प्रॉपर्टी होती है, कार्बन अब कार्बन के साथ बहुत सारे कार्बन एटम के साथ ये सेल्फ लिंक हो सकता है, इसी प्रॉपर्टी को हम कैटिनेशन कहते हैं। Definition point of view is very very important. तो यहाँ पे आंसर मैंने ऑलरेडी बोल दिया है कि सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी और we can say catenation जो है मैक्सिमम किस में होगा बच्चों, तो आपका आंसर होना चाहिए कार्बन में। ठीक है, next question number ten, which of the following statement are usually correct for carbon compound. Carbon compound के लिए इन चारों ऑप्शन में से कौन-कौन सा सही है? Carbon are good, carbon compounds are good conductors of electricity, no. Carbon compound तो कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाते हैं तो वो तो गुड कंडक्टर्स नहीं होंगे इलेक्ट्रिसिटी के। First option is wrong. Second, carbon compound जो है पुअर कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट आप बताओगे जो कार्बन कंपाउंड से क्या उनके बीच में स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है? No, strong force of attraction नहीं होता है बच्चों, वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। फोर्थ ऑप्शन में आएंगे, do not have strong force of attraction between their molecule, बिल्कुल सही बात है कि इनके जो बॉन्डिंग होती है इनके बीच में इतना स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता है, तो इसलिए आपका सेकंड और जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है, तो यहाँ से आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही जाता है जिसमें कि सेकंड और फोर्थ गिवन है। ठीक है, तो ये आज हम लोगों ने टेन क्वेश्चंस किए हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के। ठीक है, इसके आगे और क्वेश्चंस की जो वीडियोस हैं वो आती रहेंगी, आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, जो भी डाउट होगा आप पूछेंगे। ठीक है।